इस धरती पर ऐसी ऐसी जगहें हैं जिसके बारे में आमतौर पर लोगों को जानकारी तक नहीं होती है। क्या आपको पता है, इटली में एक ऐसा गांव है जहां 3 महीने तक सूर्य की रोशनी ही नहीं पहुंचती है। लेकिन कहते हैं ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। कुछ ऐसा ही हुआ इस गांव में और लोगों ने रोशनी पाने के लिए अपना आर्टिफिशियल सूरज बना लिया। तो चलिए आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी बात बताते हैं, मगर हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले मैं अपना परिचय करवा दूं। नमस्ते, मेरा नाम है अर्चिता मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके हैं theladdudotcom। दरअसल इटली के इस गांव का नाम विगनेला है, जो उत्तरी इलाके में है। ये गांव चारों तरफ पहाड़ों और घाटियों से घिरा हुआ है। इसी वजह से खासतौर पर ठंड के महीने नवंबर से लेकर फरवरी तक यहाँ अंधेरा छाया रहता है, क्योंकि सूर्य की किरणें इस गांव तक पहुंचती ही नहीं है। लंबे समय तक सूर्य की रोशनी नहीं मिल पाने की वजह से इस गांव में बीमारियां फैलने लगती थी। रोशनी नहीं मिल पाने की वजह से नकारात्मक मानसिकता, नींद की कमी, मूड खराब रहने जैसी समस्याओं से जूझते थे और अपराध भी बढ़ जाता था। ऐसे में इस गांव के लोगों ने ठंड के मौसम में रोशनी के लिए जो व्यवस्था की, उसे जानकर आप भी उनकी तारीफ करने लगेंगे। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक इस गांव के लोगों ने रोशनी पाने के लिए साल 2006 में 1 लाख यूरो की मदद से 8 मीटर लंबा और 5 मीटर चौड़ा स्टील के शीट का निर्माण किया, जिस पर सूर्य की रोशनी पड़ते ही पूरे गांव में उजाला आ जाता है। सूर्य के मार्ग का अनुसरण करने के लिए दर्पण को कंप्यूटर से जोड़ा गया है। इस तकनीकी के इस्तेमाल को लेकर विगनेला के मेयर पियर फ्रेंको मिडाली ने कहा, यह आसान नहीं था, हमें इसके लिए उचित सामग्री ढूंढनी थी, तकनीकी के बारे में सीखना था और विशेष रूप से पैसों का इंतजाम करना बड़ी चुनौती थी। इस तकनीकी को एक वैज्ञानिक ने समझाते हुए बताया कि स्टील सीट पर लगा दर्पण दिन में 6 घंटे सूर्य के प्रकाश को प्रतिबिंबित करता है, जिससे गांव वालों को अंधेरे से मुक्ति मिल जाती है। मिडाली ने कहा, इस परियोजना के पीछे के विचार का वैज्ञानिक आधार नहीं बल्कि मानवीय जरूरत है।
इस स्टील शीट की वजह से अब ठंड के मौसम में भी गांव के लोगों को 6 घंटे की रोशनी मिल जाती है, जिसमें वो आसानी से दिन और रात का फर्क महसूस करते हैं और हर जरूरी काम निपटा लेते हैं। अगर आप ऐसे ही किसी गांव के बारे में जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। बाकी आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना बिल्कुल ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें, ताकि हम ऐसे ही रोचक वीडियोस और जानकारी लेकर आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। धन्यवाद।